हेलो दोस्तों स्वागत आप सबका एक बार फिर से इस यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे महराश्ट्रा और देश के खास रेल्वेश्टेशन नागपूर जंशन के बारे में और साथी साथ हम नागपूर जंशन से चलने वाली सभी ट्रेनों पर विस्तार से बात करेंगे तो बने रहे हमारे साथ और देखते रहे दारायल नौलेज तो दोस्तों नागपूर जो की है महराश्ट्र राज्य का तीसरा सबसे बड़ा शहर जो की बारत के मध्यमिस्तित है नागपूर बारत का 13 वाँ विश्वय का 114 सबसे बड़ा नगर है यह शहर संत्रों के लिए भी काफी मशहूर है नागपूर शहर का नाम नाग नदी पर रखा गया है जो की नागपूर के पुराने हिस्से से गुजरती है नागपूर शहर प्रियतन की द्रश्टी से भी एक महतपून स्तान रखता है जहां अमबा जरी जील, बालाजी मंदिर, गोरेवाड संग्राल्य, जंगल सफारी वे मानसर पुरातात्विक जैसे अनेको दर्श्टी स्थल है तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इस शहर के रेलवे स्टेशन की तो दोस्तों नागपूर रेलवे स्टेशन नागपूर शहर का रेलवे स्टेशन है जिसे खोला गया था सन 1867 में, जिसे A1 केटिगरी से नवाजा गया है नागपूर रेलवे स्टेशन मुंबई हावडा वद दिल्ली चन्नेई लाइन का एक महतोपूर रेलवे स्टेशन है जो कि देश के पुराने और व्यस्त स्टेशनों में से एक है जिससे संचालित करता है मध्य रेलवे और जिसका की रेल डिविजन है, खुद नागपूर रेल डिविजन नागपूर रेलवे स्टेशन का स्टेशन कोड है NGP और इसकी जो समुदर तल से उंचाई है, वो है 308.96 मिटर नागपूर रेलवे स्टेशन पर अगर हम प्लेटफोर्म की संख्या की बात करें तो यहां की 13 रेलवे लाइनों पर 8 प्लेटफोर्म मने वे हैं जहां से आपको बारत के सभी महतोपून स्थानों के लिए ट्रेन मिल जाती है यहां की railway lineों के अगर हम बात करें तो यह एक junction railway station है जहांसे दिल्ली चेन्नाई मेन railway line, हावडा नागपूर मुंबई railway line, गोपाल नागपूर section, बिलासपूर नागपूर section और नागपूर गुशाल section निकलती है और यहां पर आपको railway line में अध्भूद diamond crossing भी देखने को मिलेगी, जिसे देखने के लिए लोग यहां पर आते हैं नस्दी की railway station के अगर हम बात करें, तो नागपूर मोती बाग railway station यहां से 1 km की दुरी पर और अजनी railway station यहां से 3 km की दुरी पर स्तीत है नागपूर में एक लोकोशेड भी है, जिसे अजनी लोकोशेड के नम से जाना जाता है दोस्तों नागपूर जन्चन एक 3 लाइन वाला इलेक्रिक फइड रेल्वे स्टेशन है, जहां से इलेक्रिक ट्रेनों का अबागमन होता है जहां पर इलेक्रिफिकेशन का कार्य सरफ 1988 से 1922 के मध्य पूरा कर लिया गया था दोस्तों यात्रियों की दृष्टी से नागपूर जन्चन पर हम मिलने वाली सुईदाओं के अगर हम बात करें तो यह A1 केटिगरी का रेल्वे स्टेशन है, जहां पर आपको सभी मूल गुद सुईदाएं मिल जाती है जैसे ठहरने के लिए रेटाइरिंग रूम की सुईदा, पार्किंग की सुईदा, वेटिंग होल की सुईदा, सभी प्लेटफोर्म पर शुद पैजल की सुईदा, फूट ओवर ब्रिज वन लिफ्ट की सुईदा, इसके अलावा स्वाचलिस सीडियों की सुईदा, खानप अपना ठहराव लेकर आगे बढ़ जाती है वहीं 20 जोड़ी ट्रेनें नागपूर से ही अपनी यात्रा की शुरुवार्ट करती है और नागपूर में ही अपनी यात्रा को पूल्ड करती है जिसमें 8 राजधानी एक्सप्रेस 3 गरीब रत एक्सप्रेस 36 मेल एक्सप्रेस 7 A.C. सूपरफास्ट एक्सप्रेस 3 मेमू ट्रेंस 6 संपर्ग करांती एक्सप्रेस 11 दुरंतो ट्रेंस 170 सूपरफास्ट एक्सप्रेस 15 हमसफर ट्रेन और 2 वंदे बारे ट्रेन शामिल है और दोस्तों अगर हम नागपूर जंसन से ही चलने वाली ट्रेनों की विस्तार से बात करें तो इसमें हैं ट्रेन नंबर 11201 नागपूर शहडोल एक्सप्रेस प्रति दिन 01374 नागपूर वर्धा मेमू प्रति दिन 22137 नागपूर एहमदाबाद प्रेरना एक्सप्रेस हफ्ते में तीन दिन हर बुदवार, शनिवार और रविवार को 01203 नागपूर आमला मेमू प्रति दिन 22175 नागपूर जेपूर सा ताइक सुपरफास्ट हर गुरुवार को 02140 नागपूर मुंबै सीअश्टी स्पेशल फेर हर मंगलवार और शनिवार को 20826 नागपूर बिलास्पूर वंदे भारत एक्सप्रेस हफते में 6 दिन शनिवार को छोड़ कर 01139 नागपूर मढगाउं स्पेशल फेर हर बुदवार और शनिवार को 11403 नागपूर कोलापूर बाइविकली एक्सप्रेस हर मंगलवार और शनिवार को 22142 नागपूर कूने हम सफर सप्ताइक एक्सप्रेस हर शुक्रवार को 20912 नागपूर इंदोर वंदे भारत एक्सप्रेस हफते में 6 दिन हर रवी वार को छोड़ कर 22125 नागपूर अम्रसर ऐसी सुप्रफास्ट एक्सप्रेस सफ्ता में एक दिन हर शनिवार को 12136 नागपूर कूने सुप्रफास्ट त्री साप्ताइक एक्सप्रेस हर सोंबार बुद्वार और शनिवार को 12114 नागपूर कूने गरिवरत त्री साप्ताइक एक्सप्रेस हर रविवार, मंगलवार और शुक्रवार को 01323 नागपुर आमला मेमू प्रति दिद 12924 नागपुर डोक्टर अम्बेडगर नगर 17 सुपरफास्ट हर बुदवार को 12914 नागपुर इंदोर 17 सुपरफास्ट हर सोमवार को 02144 नागपुर पुने स्पेशल फेयर हर गुरु वारको 12290 नागपुर मुंबै सियष्टी दुरंतो एक्स्प्रेस प्रति दिन और 12140 नागपुर मुंबै सियष्टी सेवागराम एक्स्प्रेस प्रति दिन तो दोस्तों ये थी नागपुर रेलवे स्टेशन और यहां से चलने वाली ट्रेनों की एक छोटी सी जानकारी दोस्तों कर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक वे शेयर करना नय भूलें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन